नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने प्यारे से यूट्यूब परिवार पर स्वागत करता हुआ फिर मैं आप सभी के सामने उपस्थित हुआ एक इंपॉर्टेंट खबर के बारे में जानकारी देने के लिए। तो खबर को बताने से पहले आप सभी को बता दें, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। जी हाँ दोस्तों, आपने सही चीज़ पर क्लिक किया है। जैसे कि आप लोग थंबनेल में देखा होगा कि ढाई लाख पदों पर railway vacancy निकालने वाला है, तो ये बात एकदम सही है। आइए मैं आप सभी को पूरे खबर का तथ्य देता हूं, तब आपको समझ में आएगा। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को कहीं पर स्किप मत करिएगा। हाल ही के कुछ दिनों पहले राज्यसभा में एक प्रश्न पूछा गया था railway vacancy को लेकर के। ये प्रश्न पूछा था श्री सुशील कुमार मोदी के माध्यम से, ये क्वेश्चन नंबर 1911, ठीक है। आइए, और यहाँ पर आगे ये पूछा गया था श्री अश्विनी कुमार वैष्णव जी से कि आप जो है जो भी रेलवे में जगह खाली हैं उनकी आप डिटेल को बताइए। तो श्री ashvinivaishnav के माध्यम से एक इंफॉर्मेशन, एक डाटा दिया गया था। आइए हम उस आप सभी को डाटा को दिखाते हैं, तब आपको समझ में आएगा। डाटा ये है, सबसे पहले उन्होंने ये बताया था कि हम लोगों ने कितना पद भरा हुआ है। तो आपको बता दें, जेई के पद जो आए थे उसमें तेरह हज़ार पाँच सौ अड़तीस पद भरे भरे जा चुके हैं। और उसके बाद में पैरामेडिकल के आए थे उसमें उन्नीस सौ तेईस पद भरे जा चुके हैं। उसके बाद में आइसोलेटेड मिनिस्ट्रियल कैटेगरी के कुछ पद आए हुए थे, सोलह सौ तिरसठ पद भरे जा चुके हैं। उसके बाद में नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के आए हुए थे, उसमें पैंतीस हज़ार दो सौ इक्यासी पद भरे जा चुके हैं। उसके बाद में आरआरसी के पद आए थे जिसमें एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर पद को भरा जा चुका है। अब उसके बाद में उन्होंने ये हम लोगों को बताया है कि वैकेंसी किस किस क्षेत्र में, कौन कौन से जोन में हमारी वैकेंसी खाली है। आइए उनको देख लेते हैं। सबसे पहले एक पोस्ट थोड़ा सा आप सभी को दिखा देता हूं मैं कि ट्विटर के माध्यम से ऑल इंडिया न्यूज़ जो हमारा, ऑल इंडिया जो न्यूज़ है हमारा, उसके माध्यम से ये हमको बताया गया है कि दो लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ पंचानबे पद ऐसे हैं जो भरने वाले हैं, जिनकी इंफॉर्मेशन ashvinivaishnav जी ने दिया है। आइए सबसे पहले उस चीज़ पर नज़र डाल देते हैं जो डाटा उन्होंने दिया है, ashvinivaishnav जी ने दिया है, ठीक है। देखिए जोनल रेलवे, यहाँ पर पहले कॉलम में जोनल रेलवे बताया गया है, सेकंड कॉलम में ग्रुप बताया गया है, यानी ग्रुप ए या ग्रुप बी की पोस्टेस को बताया गया है। उसके बाद में ग्रुप सी की पोस्ट इंक्लूडिंग लेवल वन के बारे में बताया गया है। देखिए सेंट्रल रेलवे में अगर हम लोग ग्रुप ए और बी की बात कर लें तो एक सौ तीन पोस्टें खाली हैं। उसके बाद में अगर हम ग्रुप सी की बात कर लेते हैं तो पच्चीस हज़ार दो सौ इक्यासी पोस्ट खाली हैं। अगर यही बात कर लेते हैं ईस्ट कोस्ट की तो चौरानबे ए बी में खाली हैं और सी में लगभग आठ हज़ार एक सौ चौदह पद खाली हुए हैं, ठीक है। ईस्ट सेंट्रल की बात कर ले तो एक सौ सत्तासी पद ए बी में खाली है और सी में अगर बात कर ले तो हमारा बारह सौ, बारह हज़ार आठ सौ ग्यारह पद खाली हैं। यही ईस्टर्न की बात कर लिया जाए तो वहाँ पर दो सौ सोलह पद ए बी में खाली हैं और उनतीस हज़ार आठ सौ उनहत्तर पद हमारे किस में खाली हैं, सी में खाली हैं, ठीक है। इसी तरीके से मेट्रो में भी हैं, सैंतीस पद हैं और नौ सौ तिरानवे पद हैं, जैसे कि आप लोग समझ लेंगे ए और बी और सी कैटेगरी, ठीक है। पहले दूसरे वाले कॉलम में ए बी पोस्टेज को मैंने बताया है और थर्ड वाले कॉलम में सी पोस्टेज को मैंने बताया है, ठीक है। इसी तरीके से नॉर्थ सेंट्रल में एक सौ पैंतीस है और सी ग्रुप में पंद्रह हज़ार नौ सौ बासठ हैं। इसी तरीके से नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्टर्न में उनहत्तर पद हैं, उन्यासी पद है, सॉरी बारह हज़ार आठ सौ तीस पद यहाँ पर सी कैटेगरी के हैं और नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर के अगर एक सौ इकहत्तर पद ए बी में है और बारह हज़ार दो तीन सौ पैंसठ पद हमारे सी कैटेगरी में। इसी तरीके से नॉर्दर्न में है, ठीक है। इसी तरीके नॉर्थ वेस्टर्न में है, साउथ सेंट्रल में है, साउथ ईस्ट सेंट्रल में है और साउथ ईस्टर्न में है, साउदर्न में है, साउथ वेस्टर्न में है और वेस्ट सेंट्रल में है और वेस्टर्न में है, ठीक है। इस तरीके से अगर हम टोटल वैकेंसी की बात कर लें ए और बी कैटेगरी की पोस्टेज में, तो ए और बी कैटेगरी के पोस्टर्स में दो हज़ार सत्तर पद खाली हैं, ठीक है। और मैं यही बात कर लेता हूँ ग्रुप सी की अगर बात कर लेता हूँ तो लगभग दो लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ पंचानवे कुल पद खाली हैं रेलवे में। यह डाटा रेलवे मिनिस्टर ashvinivaishnav के माध्यम से दिया गया है, ये ना कि मेरे माध्यम से बनाया गया है। तो यह डाटा एकदम सर्वथा उचित है, आप कहीं पर भी जाकर के ये चीज़ चेक कर सकते हैं, ये डाटा आपको एकदम सही बताया गया है। तो आपको करना क्या है, इन सभी पोस्टों से अप्लाई ज़रूर से ज़रूर करना है और अपने सगे संबंधियों को अप्लाई कराना है। अब ये कब तक आने वाली हैं तो मैं आप सभी को बता दूं कि आगामी चुनाव को देखते हुए बहुत ही जल्द हमें ढाई लाख पदों पर वैकेंसी देखने को मिल सकती है। बस आपको करना क्या होगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को प्रेस करना होगा, जिससे कि जैसे ही इनकी अप्लाई डेट आती है तुरंत ही आप सभी को बताया जा सके। और मैं नेक्स्ट वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि क्या QUALYFICATION रहने वाली है, हर पोस्ट की अलग-अलग QUALYFICATION को आपको जानकारी दूंगा और उसके साथ-साथ में एज लिमिटेशन क्या रहने वाली है, क्या एग्ज़ाम फीस रहने वाला है, ठीक है, और कितना छूट मिलने वाला है, क्या कोरोना का छूट हम लोग को दिया जाएगा, इन सभी बिंदुओं पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो आपको बता दें कि ज़्यादा वीडियो लंबी हो रही है, इसलिए मैं आप सभी को इतने छोटी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे ग्रुप पर जुड़ जाइए, जो कि नीचे टेलीग्राम का ग्रुप दिया गया है। और अगर और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और आपसे रिक्वेस्ट अंत में यही है कि अगर वीडियो अच्छी लगे तो सभी को शेयर कर दीजिए और एक छोटा सा प्यारा सा लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, चलिए लेता हूँ अलविदा, मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।